नमस्कार, आप देख रहे हैं पूर्वांचल संदेश। एक किसान क्या नहीं कर सकता है, अगर वो परिश्रम करना चाहे तो निश्चित तौर पे उसके बच्चों के भविष्य के दरवाजे खुले हैं। ऐसा करके दुबौलिया विकास खंड के अंतर्गत सरवनपुर पाण्डेय गांव निवासी जगदीश चौधरी ने करके दिखाया है। इन्होंने अपने परिवार के साथ कड़ी मेहनत की है। मेहनत के चलते इनके दो बच्चों का जॉब मिल गया है। एक बच्चे बच्ची जो है रेलवे में हुई है, दूसरा बेटा जो है इनका एमबीबीएस में एडमिशन हुआ है, तीसरा बच्चा इनका जो है अभी इंटर कॉलेज में पढ़ रहा है। तो ये सब कैसे संभव हुआ जगदीश चौधरी जी?
ये सब यही खेती बाड़ी से जो गन्ना बेचकर धान गेहूँ बेचकर हुआ है।
जी। तो हमें ये बताइए कि एक किसान जब खेती करता है तो उसकी लागत निकलना बड़ा मुश्किल हो जाती है। इसीलिए जो किसान है अब खेती के प्रति उनका रुझान कम होता जा रहा है। तो फिलहाल आपने कैसे मेहनत किया, कितने लोगों ने मिलके मेहनत किया, तब एक बच्चे को आपने रेलवे में में आपकी बच्ची जा पाई, दूसरा एमबीबीएस जैसे बड़ी अच्छी डिग्री मानी जाती है, नीट को क्वालिफाई करना पड़ता है, बच्चे पढ़ने में ब्रिलियंट होते हैं, तब ये मुकाम हासिल होता है।
हाँ। हाँ।
तो कैसे आपने काम किया, कितने बीघे खेती आपके पास है?
कुल हमारे पास सोलह बीघे खेती है, जिसमें आठ बीघा हमारे पिताजी के बड़े भाई का, वह भी हम करते हैं।
जी। जी। जी।
दोनों मिलाकर सोलह बीघा खेती करते हैं।
जी।
और कुछ समय समय पर बाहर से कुछ मज़दूर ले लेते हैं और अपना परिश्रम करते हैं।
जी।
यही परिश्रम कर करने से अपना परिश्रम निकल जाता है और उसी से हम लोग बच्चों को पढ़ाने लिखाने में सफल हुए हैं।
तो आपके बच्चों को पढ़ाने में से फीस भारी भरकम लगती है, एडमिशन में भारी भरकम पैसा देना पड़ता है, कहीं कोई अड़चने तो नहीं आई?
नहीं, ये बच्चे जो है बारहवीं तक बहुत कम फीस में पढ़े हैं।
जी।
यहीं गांव के पास इंद्रवास शिक्षा संस्थान सेवा आश्रम मरवटिया डिंगरापुर में है, वहाँ से बारहवीं तक पढ़े हैं।
जी।
वहाँ बहुत कम फीस लगती थी।
जी।
इसके बाद आगे की पढ़ाई में कुछ खर्च बढ़ा है, नीट की तैयारी में खर्च बढ़ा है, तो यही गन्ना बेचकर उन्हें पढ़ा ले गए हैं हम।
तो इंटर करने के बाद बच्चों को आपने कहाँ भेजा था?
लड़की को तो यहीं पढ़ाया है बीएससी तक घर से ही, लेकिन लड़के को कानपुर कोचिंग करने के लिए, नीट परीक्षा की तैयारी करने के लिए भेजा था।
जी। तो कि, कितने बार उसने परीक्षा दिया तब जाके आया?
चौथी बार वह सफल हुआ है।
चौथी बार सफल हुआ। नाम क्या है बेटे का?
कृष्णचंद पटेल।
अच्छा, तो कितना वर्ष हो गया उसको एमबीबीएस करते?
एक वर्ष हो गया एमबीबीएस करते।
एक वर्ष हो गया। और बेटी कितने वर्ष से नौकरी कर रही है?
तीन वर्ष हो गया उसको नौकरी करते।
और जो छोटा बच्चा है वो?
छोटा बच्चा बारहवीं में मैथ साइड से पढ़ रहा है, अभी परीक्षा इसकी बारहवीं की होना है फरवरी में।
होना है का। तो हम जानना ये चाह रहे हैं चौधरी साहब कि जो हमारे किसान हैं, हमारे क्षेत्र के किसान हैं, एक किसान की स्थिति इस समय ये है कि किसान अपने बेटे को किसान बनाना नहीं चाहता, कारण कि उसकी खेती में लागत नहीं आ पाती है, मुनाफा को कौन कहे।
हम्म।
तो आए दिन तमाम किसानों की ये समस्याएं सामने आती है। इसे चीनी मिल द्वारा अभी भुक्त गन्ने का भुगतान नहीं किया गया और ख़रीदारी की जा रही है।
हम्म। हाँ।
तो ऐसे में किसान का दो साल का बकाया हो जाता है, पिछले वर्ष का मिला नहीं, अभी ये मिला नहीं, तो फिर कैसे ये बच्चों को पढ़ावें, कैसे ये घर का खेती गृहस्थी देखें, क्योंकि सारा काम अब मजदूरों से होना है।
हाँ। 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 हम्म।
तो इसके लिए किसान द्वारा क्या विकल्प निकाला जा रहा है?
इसके लिए कोई ख़ास विकल्प नहीं है। सरकार अगर सहयोग करे तो गन्ना का मूल्य समय से मिल जाएगा।
जी।
लेकिन जब गन्ना का मूल्य समय से नहीं मिलता है तो किसान क्रेडिट कार्ड से लोन लेकर काम चलाया जाता है।
जी।
मूल्य, गन्ना का मूल्य मिलने पर भर दिया जाता है।
तब तो ब्याज अधिक देना पड़ता होगा।
हाँ, कुछ ब्याज तो देना ही पड़ेगा, जो बैंक का नियम है वो उसके अनुसार ब्याज दिया जाता है।
तो आपके घर में कितने परिवार हैं?
हमारे माँ बाप हैं, हम पति पत्नी हैं और तीन बच्चे हैं, एक लड़की और दो लड़के।
हम्म। जी। अच्छा, तो कुल मिला के इतने परिवार हैं, आप कितना पढ़े हैं?
हम बीएससी किए हैं गोरखपुर यूनिवर्सिटी से।
अच्छा, अब कितने वर्ष पहले आप बीएससी किए थे?
हम उन्नीस सौ चौरानवे में बीएससी किए थे।
देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने बीएससी किया। अच्छा, नौकरी के लिए कहीं आपने अप्लाई नहीं किया?
नौकरी के लिए बहुत अप्लाई किया लेकिन कहीं सफलता नहीं मिली, और या, या तो कहीं सफलता मिली तो इंटरव्यू में नहीं सफलता मिली, इसलिए नौकरी नहीं मिली।
हम्म। जी। तो आपने आपको नौकरी भले नहीं मिली, लेकिन आपकी जो इच्छा थी वो आपके बच्चे पूरा कर रहे हैं।
हाँ, हमारी इच्छा तो बहुत कुछ थी खुद रोज़गार पाने की, लेकिन हमारी इच्छा नहीं पूरी हुई।
जी।
लेकिन सोच रहे हैं बच्चों की सफलता देखकर कि बच्चों की इच्छा पूरी हो जाएगी।
हम्म। तो आपके बच्चे दो तो हो गए सेलेक्ट, एक का बाकी है, तो आपके परिवार में कैसा महसूस कर रहे हैं आप लोग, कैसा महसूस कर रहे हैं?
हम्म। हम्म। वही लड़की जब नौकरी पा गई है तो दोनों बेटों को सहयोग कर रही है।
जी।
तो हम लोग जब घर से परेशानी महसूस करते हैं पैसा देने में तो लड़की सहयोग कर देती है और घर से पैसा हो जाता है तो घर से सहयोग करते हैं।
जी। जी। जी।
इस तरह सबकी पढ़ाई की गाड़ी आगे बढ़ रही है।
तो जो हमारे क्षेत्र में किसान हैं, उनके बच्चे हैं, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
हम यह संदेश देना चाहेंगे कि बच्चों को मन लगाकर पढ़ाएँ।
जी,
अगर बच्चे होनहार होंगे तो अवश्य सफल होंगे।
निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। तो देखिए ये ये थे हमारे जो है जगदीश चौधरी जी। इनका ये पूरा मकान है और नीट जैसी परीक्षा को इनके बेटे ने पास किया है और एक वर्ष हो गए हैं और वो जो कहाँ ट्रेनिंग कर रहा है?
M B B S Allahabad, Motilal Nehru medical college Allahabad.
अच्छा, Allahabad में मोतीलाल मेडिकल नेहरू कॉलेज में उनकी पढ़ाई चल रही है और इनकी बेटी जो है इलाहाबाद में रेलवे में है। छोटा बेटा जो है अभी बारहवीं में है, तो मेरे मुझे उम्मीद है कि छोटा बेटा भी हो जाएगा। और ये हमारे जो किसान हैं उनका घर है, जो रात दिन मेहनत करके, चाहे ठंडी हो, जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, पैसा मिले ना मिले, रात दिन मेहनत करके अपने कार्य को कर रहे हैं और बच्चे को पढ़ा के बच्चों के उज्जवल भविष्य बनाने में जुटे हुए हैं। तो ऐसे किसान से हमारे जो किसान देखेंगे उन किसानों को इससे इसे प्रेरणा लेनी चाहिए और अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए रात दिन मेहनत करना चाहिए, जिससे बच्चे पढ़ लिख सकें और अपने ज़िंदगी को संवार सकें। तो नमस्कार, धन्यवाद, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में।